नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस स्विच बॉक्स की वायरिंग करने वाले हैं। दोस्तों ये प्रेसफिट कंपनी का स्विच बॉक्स है, आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये लोगो है और ये प्रेसफिट कंपनी के ही स्विच सॉकेट है। और ये वाले बहुत ही बढ़िया स्विच सॉकेट है क्योंकि ये मैंने अभी चेक किए हैं, इनकी क्वालिटी में कोई कमी नहीं है। ये सभी छः एम्पियर के स्विच सॉकेट हैं। तो मान लीजिए दोस्तों आपको कहीं पर तीन सॉकेट और तीन स्विच लगाने की ज़रूरत है तो आपके लिए ये SwitchBoard एक नंबर परफेक्ट है। ये देखिए दोस्तों, ये स्विच बॉक्स इस तरह से ये इसके ऊपर लगेगा। इसके ऊपर आप सीधे छः स्विच भी लगा सकते हैं। यदि आपको कहीं पर ज़्यादा स्विच लगाने हैं तो आप छः स्विच लगा सकते हैं। और यदि आप यह चाहते हैं कि हमें इस SwitchBoard के अंदर सिर्फ दो ही सॉकेट लगानी है तो आप इसको जब ऐसे पलट कर देखेंगे तो यहाँ पर ये ऐसे अलग से कटा हुआ सा आकार दिखाई देगा। तो इन्हें तोड़कर आप जो है अपने सॉकेट को लगा सकते हैं। तो इस स्विच बॉक्स में आपको तीन स्विच लगाने की जगह दी गई है और तीन आप इसमें सॉकेट लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले इसको यहाँ से ये काट कर इन स्विच और सॉकेट को इस सीट के ऊपर जड़ लेता हूँ। उसके बाद में मैं आपको इसकी वायरिंग दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर ये स्विच और सॉकेट इसके अंदर लगा लिए हैं और ये सभी हमने सही लगाए हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम इसकी वायरिंग कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये इस तरह से है और हमारे जो ये तीनों स्विच हैं इनके ऊपर हमें लगाना फेज़ वायर, और जो इस स्विच के ऊपर से फेज़ वायर आएगा वो हमें लगाना है इस सॉकेट के फेज़ टर्मिनल के साथ। ठीक है दोस्तों, और इन तीनों सॉकेट का न्यूट्रल टर्मिनल पर हमें न्यूट्रल वायर कनेक्ट करके छोड़ देना है और कुछ इसमें ज़्यादा नहीं है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ये कुछ लूप बना लिए हैं जो इनके अंदर लगेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं वायरिंग शुरू करता हूँ। सबसे पहले दोस्तों हम फेज़ वायर की वायरिंग कर लेते हैं। तो मैं पहले इन सभी स्विच को पावर दे देता हूँ। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, और ये वायर हमारा यहाँ पर लगेगा और यहीं से हम इस फेस सप्लाई को बाहर लेकर जाएंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों न्यूट्रल वायर की एक बात आपको ध्यान रखनी है, जो हमारा स्विच के साथ में जमा अटैच होगा बिल्कुल, वो हमारा हमेशा ही न्यूट्रल वायर होता है। और जो हमारा ये न्यूट्रल के बाद में जो ये टर्मिनल बाहर आता है ये हमारा फेस सप्लाई का होता है। ठीक है दोस्तों। अब आता है दोस्तों हमारा फेस सप्लाई का वायर। तो ये देखिए दोस्तों हमारी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। इस सॉकेट का ये जो फेस वायर है ये हमें हमने इस स्विच के साथ किया है कनेक्ट, और इस सॉकेट का फेस वायर इस स्विच के साथ कनेक्ट किया है, और इस सॉकेट का फेस वायर इसके साथ कनेक्ट किया है। और ये न्यूट्रल वायर है तो इस सॉकेट का न्यूट्रल वायर, इस सॉकेट का न्यूट्रल वायर और इस सॉकेट का न्यूट्रल वायर, ये हमारे न्यूट्रल वायर जो है वो डायरेक्ट होता है, ये किसी स्विच या फिर किसी भी चीज़ से कनेक्ट नहीं होता है। तो अब दोस्तों मैं आपको इसे चेक भी करके दिखाऊंगा ये काम करता है या नहीं। तो मैं ये यहाँ पर थोड़ी सी एक्सटेंशन केबल ले रहा हूँ। आपको जितनी भी एक्सटेंशन केबल की ज़रूरत है, जितनी भी लंबी, आप उतनी ही ले सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको सिर्फ समझाने के लिए ये छोटी ले रहा हूँ। तो दोस्तों ये अगर इसी तरह का सेम बॉक्स आप ले रहे हैं प्रेसफिट कंपनी का, तो आपको यहाँ से ये वायर निकाल लेने हैं। ठीक है दोस्तों, और फिर आपको जो है ये वायर कनेक्ट करने हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, अब आपको सही से समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर ये हमने फेज़ सप्लाई का कनेक्शन इस स्विच के साथ किया है और इसी तरह से हमने तीनों स्विच का कनेक्शन किया है और इस स्विच के ऊपर से हमने तीनों स्विच के कनेक्शन एक साथ कर लिए हैं और स्विच के फेज़ वायर के साथ हमने फेज़ सप्लाई का वायर ये कनेक्ट कर दिया है। ठीक है दोस्तों, और न्यूट्रल सप्लाई के साथ हमने सॉकेट के न्यूट्रल वायर कनेक्ट कर दिए हैं। अब मैं आपको ये चेक करा के दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा SwitchBoard जो वो तैयार हो गया है। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको चेक करा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर मैंने ये एक और extension board ले लिया, इसके वायर मैंने सप्लाई के साथ कनेक्ट किए हैं। और अब मैं ये इस SwitchBoard के वायर इस सॉकेट के अंदर यहाँ पर लगा देता हूँ और ऑन कर देता हूँ और इसे पिछली साइड से भी ऑन कर देता हूँ। और अब मैं पहले तो आपको ये टेस्टर लगा कर ही चेक करा देता हूँ कि ये हमारा काम करता है या फिर नहीं। तो अभी जैसे मैंने टेस्टर लगाया तो ये देखिए दोस्तों, आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, ये टेस्टर ऑन हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर इंडिकेटर ग्लो कर रहा है। और इसी तरह से दोस्तों ये देखिए यहाँ पर इसी तरह से ये देखिए दोस्तों यहाँ पर इंडिकेटर ग्लो हो रहा है। तो अब दोस्तों मैं आपको ये एक डाउन लाइट है, इसको ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये डाउन लाइट काम कर रही है। ये देखिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये हमारा SwitchBoard बिल्कुल सही तरीके से तैयार हुआ है। आप अगर इनमें से एक दो आइटम और कुछ एडजस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, या वीडियो कमेंट बॉक्स में या वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको वही उपकरण, हम आपको वही स्विच सॉकेट या फिर कोई भी चीज़ कनेक्ट करके वायरिंग करके आपको वीडियो अवेलेबल ज़रूर कराएंगे। तो दोस्तों वीडियो यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।